हेलो नमस्कार दोस्तो आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में XPS वीवर इंस्टॉल नहीं हो पा रहा है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सिब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज चैनल को सिब्सक्राइब करन ना बुले चलिए शुरू करते ेसको करने के लिए बहुत सा तरीक है उनमेंसे आपको कुछ तरीका बताता हूं कैसे आपको करना है पाला तरीका के लिए सर्च पर क्लिक कर देने किलिक करती इस तरह से इस торा से होない आपको क्या अपको दिख जाएगा Microsoft XP Document Writer आप देखने हैं यहाँ पर इंस्टॉल है तो आपको क्या किने इसको यहाँ से अंटिक कर देने हैं यहाँ पर अंटिक कर दिजेगा इसके बाद आपको क्या किने यहाँ पर आपको ओके कर देने हैं करने के बाद इस तरह से यह फीचर डिसे बल होना शुरू हो जाएगा यानि अनिस्टॉल होना शुरू हो जाएगा अब आपको क्या किने, System को Restart करने के बाद, आपको क्या किने, दुबारा यहाँ पर, इस तरह से Window Open हो जाएगा, अब आपको यहाँ पर टैप कर दिने, Window Features, इस तरह से Type कीज़ेगा, टैप करते हैं, यहाँ पर आपको First Option दिखे जाएगा, इसके उपर आपको क्लिक कर देने, क्लिक करते हैं, फिर से इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा, आप आपको क्या करने, यहाँ पर स्कॉर्डन करने के बाद यहाँ पर दिखी जाएगा, Microsoft XPS Document Writer, आपको क्या करने, फिर से यहाँ पर आपको इसको टिक मा कर देने, इसके बा आपको क्या करने, एक बार सी स्टम को आपट रिये स्टार्ट कर दीजेगा, रिये स्टार्ट करने के बाद आप चेक कर सकते हैं, आपको की स में जो यहीं पर आपको क्या कर दिने, इस तरह से विंडो ऑपन हो जाएगा, अब आपको यहाँ पे cmd tap करते ही हाँ यहाँ पर दिख जाएगा command prompt इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा runner minister इसके बाद आपको किलिक करते ही इस तरह से window open हो जाएगा यद है स्थार से window open हो जाएगा यहाँ पर yes परный click करते हैँ Paste करने के लिए यहाँ पे आपको दो तरीका है एक तो तरीका यह है कि आप यहाँ पे right click कीजेगा इसके बाद आईडी टूपे जाईएगा इसके बाद यहाँ पे आप paste पे click करके इस command को यहाँ पे paste कर सकते है यानि तो आपको दूसरा तरीका भी बताता हूँ इसके लिए आपको क्या करना है यहाँ पर आपको mouse का करसल कहीं भी रखना है इसके बाद mouse का right button आप यहाँ पर प्रेस कीजेगा तो भी इस तरह से command paste हो जाएगा तो दोने तरीके में से किसी एक तरीके से इस command को आपको paste करने के बाद यहाँ पर सच्च पर क्लिक कर देने किलिक करते है इस तरह से open हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको ट tip कर देने gp edit इस तरह से tap की जाएगा tap करते हैं यहाँ पर आपको दिख जाएगा edit group policy, इसके उपर आपको click कर देना है, click करती है, इस तरह से window open हो जाएगा, अब आपको क्या करने है, इसको यहाँ से बरा कर लिजेगा, ताकि आपको case में भी यह clear दिखने लग जाए, अब आपको यहाँ पर दिख जाएगा computer configuration, इसके उपर आपको double click करना है, double click करती है, इस तरह से list open हो जाएगा, आपको क्या करने है, यहाँ पर आपको search कर लेना है, यहाँ पर आपको search कर लेना है, यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख जाएगा, setting for optional, इसके उपर आपको click कर लेना है, इसके उपर आपको double click करना है, double click करती है, इस तरह से window open हो जाएगा, इसके करने के बाद आपको क्या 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 करने के इस विंडो को यहां से क्लोज करने के बाद आपको क्या करने के बाद आपको क्या करन इस तरह से window open हो जाएगा आपको यहाँ पर दिख जाएगा window update इसको पर आप click की जाएगा click करते ही यह window open हो जाएगा इसके बाद आपको कहके नहीं यहाँ पर दिख जाएगा check for update इसको पर आपको click कर दिने के बाद आपके case में भी जो भी update available होगा यहाँ पर आपको दिख ज के जरूर बताइए आपके case में कौनसा method काम किया है और please guys चैनल को subscribe करे, like करे, share करे, thank you